नमस्कार, जय हिंद, Study Bharat में आपका स्वागत है। जानिए कौन सी तारीख को होगा आपके subject का exam, पूरा डिस्कस करेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को बिना स्किप करिए अंत तक देखते रहिए। अगर आपको इस बार Ugc net exam की कम समय में सबसे बेस्ट तैयारी करनी है और पहली बार में exam क्वालिफाई करना है तो हमने लॉन्च किया है इंडिया का सबसे बेस्ट टेस्ट सीरीज पीडीएफ, जिसमें आपको मिलेंगे 5000 एमसीक्यूज जो कि बेस्ड है न्यू पैटर्न के ऊपर। तो Paper 1 के टेस्ट सीरीज की कॉस्ट है ओनली 99 रुपीज़। पूरा पीडीएफ आपके व्हाट्सअप पे आएगा। Paper 2 के ये subject लिखे हैं, इनकी कॉस्ट है 99 रुपीज़। इसमें आपको fully updated complete test series आपके व्हाट्सएप पे दी जाएगी। तो जल्दी से इस नंबर पे कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप करिए, आपको लिखना है 99 रुपीज़, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। आपके Ugc net exam की Datesheet आ चुकी है। तो यहाँ पे आपका मैं बता दूँ, यहाँ पे 21 से 24 फरवरी के बीच में जिनका exam होगा तो उनकी Datesheet यहाँ पे है, यानी कि टोटल 57 subject यहाँ पे आपके हैं। तो आप देख लीजिए आपका कौन सा subject है, किस Date को है, आपको मैं पूरे 57 यहाँ पे subject बताने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं 21 तारीख वाले exam की, है ना। 21 तारीख वाले exam की अगर हम बात करें यहाँ पे 21 फरवरी की, उसमें देखिए French, Hindu study, forensic science, Persian, Russian, social medicine and community health, Japanese हो गया, जर्मन हो गया, Punjabi, Arabic, Manipuri, Konkani, Maithili, museology and converse conservation हो गया, इंडियन नॉलेज सिस्टम हो गया, ह्यूमन राइट ड्यूटी हो गया, है ना, पॉलिटिक्स हो गया जिसमें इंटरनेशनल रिलेशन वगैरह सब कुछ है। ये पॉलिटिकल साइंस नहीं है, ये अलग से subject है। उसके बाद देखिए Buddhist, Jain, Gandhian peace study है यहाँ पे, है ना। तो तेलुगु तेलुगु है, योगा है, वुमेन स्टडी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 21 subject, जो 20 subject हैं, 20 subject का जो exam होगा 21 तारीख तक, यानी कि देखिए 21 तारीख को जो exam होगा 21 फरवरी को, उसमें 20 subject के exam होंगे, ठीक है। नहीं, यहाँ पे 21 subject के हैं, सॉरी। तो 21 तारीख को देखिए 21 subject के exam होने वाले हैं, Date भी 21 है और subject भी 21 है। उसके बाद देखिए यहाँ पे, उसके बाद 22 तारीख को देखिए किनका exam है, फोक लिटरेचर का। अब देखिए जिनके 21 तारीख को exam है उनके ये subject है। अगर आपका देखिए इनमें से subject है तो आपका exam इस तारीख को होने वाला है, क्योंकि देखिए ये लिंग्विस्टिक वाले subject है, ये वो subject है जो अनकॉमन से subject है, इसलिए इनको पहले रखा गया है। हर बार ऐसा होता है कि वो subject पहले आते हैं जो अनकॉमन से हैं, है ना। तो देखिए उसके बाद 22 तारीख की अगर बात करें तो यहाँ पे फोक लिटरेचर है, मलयालम है, डोगरी है, है ना, कश्मीरी है, गुजराती है, उर्दू है, इलेक्ट्रॉनिक साइंस है, और ट्राइबल एंड रीजनल लैंग्वेज है, लिटरेचर है, संथाली है, बोडो है, प्राकृत है, कंपैरेटिव स्टडी और रिलीजन है, एंथ्रोपोलॉजी है, इंडियन कल्चर है, आर्कोलॉजी है, पाली है, परफॉर्मिंग आर्ट है, और Arab culture and Islamic study है, और साथ में यहाँ पे देखिए पॉपुलेशन स्टडी है। तो यहाँ पे देखिए उन्नीस सब्जेक्ट का जो एग्ज़ाम होगा बीस बाईस तारीख को, ठीक है। एक देखिए सब्जेक्ट होता है लिंग्विस्टिक, फिर है राजस्थानी, फिर है सिंधी म्यूज़िक, सिंधी है म्यूज़िक है, फिर है असमी है, क्रिमिनोलॉजी है, नेपाली है, डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक स्टडी है, संस्कृत है, ट्रेडिशनल सब्जेक्ट। देखिए यहाँ पे दो सब्जेक्ट आते हैं संस्कृत है, एक होता है कोड ट्वेंटी फाइव, एक होता है सेवेंटी थ्री। तो ये जो एग्ज़ाम होगा ट्रेडिशनल सब्जेक्ट का, ये सेवेंटी थ्री वाला है, ये ट्वेंटी फाइव वाला नहीं है। टूरिज्म का जो सब्जेक्ट है, कंपैरेटिव लिटरेचर है, है ना, ये जो सब्जेक्ट है आप देखिए यहाँ पे आपका सब्जेक्ट जो एग्ज़ाम होगा वो तेईस तारीख को होगा। उसके बाद देखिए जो चौबीस तारीख बचती है, है ना, चौबीस तारीख की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे सिर्फ चौबीस तारीख को सिर्फ छः सब्जेक्ट हैं, जैसे विजुअल आर्ट है, एडल्ट एजुकेशन है, चाइनीज़ है, स्पेनिश है, फिलोसफी है, बंगाली है। तो इनके जो एग्ज़ाम है वो चौबीस के होंगे। आप देखिए पूरी फिफ्टी सेवन सब्जेक्ट की यहाँ पे लिस्ट है, तो इक्कीस से चौबीस के बीच में इनके एग्ज़ाम होंगे। तो आप ये देखिए कि अगर आपका इनमें से सब्जेक्ट है, आपके पास कुछ ही दिन बाकी हैं, तो आप इनमें से सब्जेक्ट कोई भी कर सकते हैं। देखिए सब पेपर वन सबका कॉमन होता है। अगर आपको देखिए पेपर वन पेपर टू के टेस्ट सीरीज़ चाहिए जो आपको इस बार कम समय में बेहतर तैयारी करवा पाए, तो आप हमसे टेस्ट सीरीज़ पीडीएफ ले सकते हैं। इसमें हम आपको बेस्ट एमसीक्यूज़ का कंबाइन कॉम्बिनेशन करके देंगे डिटेल सोल्यूशन के साथ, तो जिसे आप ले सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मिल जाएगा, तो आप उस पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका नंबर स्क्रीन पे भी देता हूँ, nine triple eight five two three double four zero, nine triple eight five two three double four zero. ये Study Bharat यूट्यूब चैनल का ऑफिशियल नंबर है। आप इस पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और आप टेस्ट सीरीज़ पीडीएफ ले सकते हैं, क्योंकि इसमें आपकी कम समय में बेटर तैयारी हो जाएगी। सो देखिए अगर आपके पास ये पीडीएफ नहीं है तो आप हमारा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, तो जिससे आप इजीली इसे डाउनलोड करके अपना सब्जेक्ट ईजिली दे सकते हैं। तो देखिए बाकी जितने सब्जेक्ट बचे हैं, थर्टी सेवन जो सब्जेक्ट बचे हैं, तो उनकी जो नहीं ट्वेंटी सेवन जो सब्जेक्ट बचे हैं, एटी फोर सब्जेक्ट हैं टोटल, जो ट्वेंटी सेवन सब्जेक्ट बचे हैं, तो जो मेन मेन सब्जेक्ट हैं उनका Datesheet भी जल्दी आने वाला है। आप बने रहिए हमारे साथ, हम आपका पूरा अपडेट देते रहेंगे। सो, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।